हेलो एवजीवान वेलकम बैक टू माई चनल सो गाइस आज हम लोग सॉल्व करेंगे क्लास 10 अरज सर्गवाल की बुक से गाइस नियुव एडिशन से एडिया ओफ सर्कल सेक्टर सेग्मेंट की एक्सराइज 16 एका कोशन नमबर 15 एंड 16 सभी कोशन सॉल्व कर चुके नहीं कि हैं सो वीडियो के अन्य प्लेलिस्ट मिल जाएगी एडिया ओफ सर्कल सेक्टर सेग्मेंट क्लास 10 महासा सभी सोलिशन देख ली जाएगा एड इंपोर्टन थिंग इस चाप्टर के mcqs अप्लॉड हो चुके हैं अरज सर्वाल की नियु एडिशन बुक के एड 12 cm long also find the area of the minor segment so guys first of all कभी भी इस टेपर कोशन दिया जाया तो diagram बनाई है you have to give on a circle okay so find the length of the arc cut from a circle find the length of the arc cut from a circle त्रीके आपको क्या बोला है एक arc है जो किस से cut की गई है circle से cut की गई है ओफ radius 12 cm by a curve 12 cm long means जो यह cord है यह कितनी है 12 cm है and जो radius है वो भी कितनी है guys आपकी 12 cm है right यह दोनो radius है इस center O से तो यह भी 12 cm है and जो यह cord है यह भी कित क्या है 12 cm है so यहां से आपकी एक बात के लिए हो जाती है diagram से कि जो triangle देख रहे है ना अगर हम cord को इस point को A इसे B माने triangle O A B की तीनों sides क्या हो गई equal हो गई that means यह कैसा triangle हो गया equilateral triangle हो गया so guys equilateral triangle के जो तीनों angle होते है वो कितने कितने degree के होते है 60 60 degree के होते है ठीक है आपको अच्छे से मालूम है that means यह भी 60 degree यह भी 60 degree and this is also 60 degree ठीक है so आगे क्या बूलते है find the area of the minor segment ठीक है आप से क्या पुछा है find the area of the minor segment so firstly आपको क्या calculate करनी है length calculate करनी है then आपको क्या calculate करना है area of minor segment calculate करना है right now आपको जो arc होती है उसका formula क्या होता है means length of arc अगर आपको calculate करनी है so guys इसका formula क्या होता है length of arc equals to guys, हम यहाँ पर minor arc लेकी चल रहे हैं, firstly ठीक है, minor arc, यह आपकी क्या हो गई? यह आपकी हो गई minor arc, and यह क्या हो गई? major arc, दोनों ही calculate कर लेता है, because आपसे length पूची है किसकी arc की पूची है, ठीक है so minor arc की जो length का formula होता है, वो क्या होता है? 2 pi r theta upon 360 degree, right? 2 into 22 upon 7, यह पिर pi की value आप से क्या बोला है? 3.14 लेने के लिए बोला है radius आपके 12 है theta आपके आपको मालूम ही हो गई? कितने degree का है? 60 degree का है, that means 60 degree upon 360, right? now, 6 exam, 36 6 to the 12, right? Now 2 to the 4, और 3.14 1 4 की 4 में multiply कीज़े, 4 4s are 16, 4 1s are 4 1 5, 4 3s are 12, right? तो यहां से आपका length of the minor arc कितना आ गया? 12.56 cm, right? so minor arc की value का आ गई? 12.56 cm, now length of measure arc जो measure arc होती है, उसकी length क्या होती है? means जो यह measure arc देख रहे हैं सीदर सीदर formula होता है आपका, जो circumference होता है circle का, 2 pi r उसमें से minus कर दो length of minor arc ठीक है, तो वो किसकी value हो जाती है? length of major arc किया जाती है तो चलिए इसको भी solve कर लेते हैं 2 into 3.14 into 12 minus 12.56 right? now guys 3.14 में किसकी multiply करनी है? 12 to the 24 तो यही से हम solve कर लेते हैं 34 के multiply करने है 4 के हम उल्री करी चुके है 4 to the 8 2 to the 2 3 to the 6 6, 8 or 5 13 right? now 2 to 4 1, 5 6 or 1, 7 तो 2 points के बाद that means यहां से आगया आपका 75.36 minus 12.56 so 75.36 में से क्या minus करना है? 12.56 6 में 6 आएगा? 0, 13 13 में से आप क्या minus करेंगे? 5 तो कितना आता है? 8 4 में से 2 गया? 2 7 में से 1 गया? 6 that means वो मेजर आप की वैल्यू है वो कितनी आगई? 62.80 cm so length of minor arc आगया length of major arc आगया now arc की वैल्यू तो length of arc आपका मालूम हो गया area of minor segment मालूम करना है area of minor segment equals to formula यार रहना आपको pi r square theta upon 360 minus 1 upon 2 r square sin theta अब इस segment क्या होता है? ये तो मालूम है आपको गाईज ये होता है आपका minor segment and ये बचा हुआ आपका major segment होता है ये O, A, B ये पूरा एक sector होता है इस sector के area में से आप क्या करेंगे triangle का area minus कर देता है तो segment का area आजाता है ये आपका sector का area होता है pi r square theta upon 360 right? इस में से triangle का area minus कर देते है तो हमारे segment का area दे जाता है segment मालूम है जो एक code और arc से मिलकर बना होता है वह एक आपका minor segment और code और बड़ी arc जो होती है इस से मिलकर बना होता है इसे केतना major segment now value put कर दीजे 3.14 into 12 into 12 into 60 upon 360 minus 1 upon 2 into 12 into 12 sin 60 की value क्या होती है guys root 3 upon 2 होती है तो हम यह आपका put कर देंगे ठीके 66 is a 360 right now 6 to the 12 12 to the 24 तो 3.14 की 24 में multiply करेंगे हमने अलड़ी है यहाँ पर की हुई है ठीके हम यहाँ पर रख देंगे now 2 6 is a 12 तो minus 6 into 12 into root 3 upon 2 2 3 is a 6 right now solve करते है यह multiply यह आप लोग और रड़ी कर चुके है तो 75.36 का जाएगा उसको multiply करके minus 36 into root 3 की value आपको अल्रड़ी गीवन है 1.73 right guys clear है? समसार है ना? वीडियो लाइक नहीं किया है जल्दी से किजिए comment किजिए समसार है now 1.73 की किस में multiply कर दीजिए? 36 में 6 3 is a 18 7 6 is a 42 1 43 now 6 1 is a 6 10 now 3 3 is a 9 7 3 is a 21 3 1 is a 3 and 2 5 now 8 9 3 12 2 6 so 62.28 that means 75.36 minus 62.28 right guys? so अब माइनस कर देते हैं 75.36 में से 62.28 minus करेंगे 6 है करें लेंगे 68 में से 8 गया 8 2 में से 2 गया 0 5 में से 2 गया 3 7 में से 6 गया 1 that means 13.08 centimeter square this is the area of the minor segment so guys इस तरीके से question number 15 completely solve हो जाता है so सभी question ऐसे ही solve किये गए है समझ आया video लाइक नहीं किये जल्दी से कीजिए comment कीजिए समझ आरा है now next question solve कर लेते है now friends question number 16 is given that a coat 10 cm long is draw in a circle whose radius is 502 cm find the area of the board segment so guys first of all क्या करना है हम लोग को diagram बनाना है ठीक है मैंने आपको हमें इशर बताया है कि जब भी आपको step से question दिया है सबसे पहले कि आप diagram बनाईए because अगर आप diagram बनाएंगे तो question हीजी हो जाता है solve करना ठीक है so this is the center आपको radius दी है और एक कॉड दी है जिसकी length कितनी है 10 cm long है तो यह कॉड होगी हमारी इसकी length कितनी है 10 cm long है right radius कितनी हो गई गाई आपकी 5 root 2 cm clear है इतना concept क्या find out करना है area of board segments so firstly minor segment कॉड और आख से बना हुआ जो segment होता है यह क्या कहलाता है आपका minor segment और यह जो कोड और बड़ी आख से बना हुआ जो area कहलाता है वो कहलाता है आपका measured segment कहलाता है ठीक है तो area of आपका minor segment का formula क्या होता है area of minor segment equals to pi r square theta upon 360 minus 1 upon 2 r square sin theta यह formula कैसे आता है हम लगो को guys यह point O है यह पूरा O यह भी एक sector होता है two radius और आख से जो मिलका बना होता है वो सेक्टर कहलाता है sector का area pi r square theta upon 360 होता है and यह जो triangle है इसका अगर हम area रेखे तो 1 upon 2 r square sin theta होता है ठीक है तो guys sin theta यहाँ पर क्या होता है यह जो angle है आपका ठीक है यह जो arc जो angle बनाती है आपकी code जो आपकी angle बनाती है यहाँ पर तो वो angle कहलाता है आपका ठीक है so guys अब आपसे पूचा है यह angle आपको मालूम नहीं है theta it means आपको r भी मालूम है ठीक है बट theta मालूम नहीं है so कैसे find out करेंगे firstly आप देख सकते हैं जैसे हमने question number 15 में देखा था 3 sides equal थी तो आपकी आपकी equilateral triangle है ठीक है तो यहाँ पर आपकी 2 sides तो equal है लेकिन ऐसा तो clear नहीं है isolis में कि आप angle find out कर सके so guys यहाँ पर हम क्या करते हैं check करके देखना जो 2 equal sides आई है उनके square का sum जो आपको 3rd side दी है उसके square की equal है की नहीं है it means अगर हम 5 root 2 का square यानि की pythagoras theorem लगा के देखे और इसका square करे तो 5 5s are 25 25 के 2 में multiply करेंगे 50 plus यहाँ से भी 50 that means 100 तो यह a b square के अगर हम 1 को लेकर चले pythagoras theorem के तो tan square that means 100 equals to 100 it means pythagoras theorem proof हो रहे है we can say अगर हम a b square is a b के value calculate करे तो root 100 that means 10 cm आपकी आती है so it means यहाँ पर हमारी pythagoras theorem apply हो रही है so अगर pythagoras theorem apply हो रही है तो यह angle कितने degree का होगा 90 degree का होगा obviously तब ही तो आपकी यह value hypotenuse के लाएगी hypotenuse के सामने वाला angle यह 90 degree का होगा है so guys यह angle कितने degree का हो जाएगा it means 90 degree का हो जाएगा तो step से check करके देख लीजेगा ठीक है so concept छोड़ोटे concept के जो देखने है equilateral angle हमने दो साइट देखने के उनका करके देख लिया तो उसे मारूम हो गया कि वो 90 degree का है so guys यहाँ पर value put कर दीजे pi की value 3.14 given है आपको put करनी है r की value 5 root 2 into 5 root 2 because r square है so we write it 2 times theta 90 degree upon 360 degree minus 1 upon 2 5 root 2 into 5 root 2 into sin 90 degree sin 90 degree की value क्या होती है जल्ले से बताइए 1 होती है मैंने आपको table learning trick बताई ही भी नहीं मालूम है गाइस हो चनल पर देख लीजेगा description box में भी link available है right now 9 forza 36 होता है 0 so 0 cancel 9 forza 36 right now 4 को हम क्या लिख सकते हैं 2 into 2 लिख सकते हैं तो यहाँ पर हम 2 into 2 लिख सकते हैं तो root 2 root 2 से आपका 2 cancel हो जाएगा because root 2 into root 2 क्या होता 2 गेको होता है सेम यहाँ पर ही root 2 root 2 से यह 2 cancel हो जाएगा ठीक है calculation easy कर दिये so आइए solve करते हैं 3 point इस 2 से इसको divide कर लीजे 2 बोल जा 2 2 5s are 10 2 7s are 14 1.57 into 5 5s are 25 minus 25 into 1 sin 90 की value हमने 1 put कर दी right now इनकी multiply करते हैं 1.57 into 25 5 7 is the 35 5 5 is the 25 and 3 28 5 1 is the 5 to 7 7 to the 14 5 to the 10 1 11 2 1 is the 2 3 right 5 8 or 4 12 7 1 8 and 9 3 3 right to 39.25 39 .25 minus 25 25 25 25 25 25 25 because point value है ठीक है तब minus कर देते हैं 25 तो पीछे हम 00 लगा लेते हैं आपों नहीं मालूं 25 9 में से 5 गया 4 3 में से 2 गया 1 तो यहां से answer क्या गया 14.25 cm2 So area of minor segment कितना आ गया 14.25 cm2 So easy Now area of measured segment because what segment guys आपसे पूछे हैं किस के एककल होता है देखे जब आप length की बात करते हैं तो हम circumstance लेते हैं 2 pi r area की बात कर रहे हैं तो पूरे circle का area लेंगे pi r square minus उसमें से area of minor segment minus कर देंगे तो यह major segment का area ले चाहेगा area of minor segment तो दिहान रखना guys कभी भी mistake मत करना length के लिए जब हम length of arc बात करते हैं तब हम 2 pi r कर लेते हैं जब area के बात कर रहे तो circle का area ही लेंगे pi r square उसमें से area of minor segment minus कर देंगे 3.14 into 5 root 2 into 5 root 2 right यहां से क्या आया minus करके 14.25 ठीक है हमने multiply guys किस कि की थी 55 is a 25 की की थी ठीक है चलिए हम multiply कर लेते हैं इसको रब कर देते हैं यहां से 3.14 की 25 into 10 ठीक है सबसे पहले देखिए 55 is a 25 into root 2 की root 2 में करेंगे तो 2 now 25 to the 50 हो गया ठीक है तो 3.14 into 50 minus 14.25 ओकी तो 3.14 की 50 से multiply करेंगे आप लोग now 5 4 is a 20 5 1 is a 5 2 7 5 3 is a 15 00751 now यहां पर point लग जाएगा तो value क्या है यह आपकी यहां पर लिख लेते हैं 157.00 minus 14.25 तब minus कर दीजे 14.25 right now यहां पर 0 है carry ले लेंगे LC में यहां से आप तो कितना हो जाएगा 10 10 में से 5 गया 5 यहां पर 9 है जाएगा 9 में से 2 गया कितना जाएगा इस आपका 7 है जाएगा now 6 6 में से 4 गया 2 5 में से 4 गया 1 5 में से 1 गया 4 and 1 as it is यहां से क्या गया answer 142.75 cm square so area of major segment 142.75 cm square and area of minor segment 14.25 cm square so this is the area of minor segment and this is the area of major segment इस अरी के से जाएगे से कुशन सवाल हो जाता है समझाया वीडियो लाइक ने किए जल्दी से कीजिए कमेंट कीजिए सभी फ्रेंट्स को शियर कर दीजिए सारी mcq solutions अब अविलेबल है चनल पर सभी देख लीजएगा ठीक है and सभी solutions new rs लगवाल की addition के भी आप देख सकते हैं सो मिलेंगी नेक्स्ट वीडियो में पर बाई टेक के